हलो एवरीबन कैसे हैं आप सब स्वागत आपका मेरी यूट्यूब चैनल कॉमर्स वाले में नया इंकम टेक्स पोर्टल मतलब प्रॉबलम ही प्रॉबलम का सॉलिशन नहीं मिलता है कि दूसरा प्रॉबलम स्टार्ट हो जाता है जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने यहां पे लॉगन किया हुआ है और जिनका मैंने लॉगन किया है इनका रीफंड असेस्मेंट यर 21 का रीफंड आ चुका है बढ़ आप स्क्रीन पर देखेंगे तो यहां पर ईवरिफिकेशन अभी भी दिखारा पेंडिंग है अगर आप यहां पे यहां पे टिक हो चुका है, ITR file हो चुका है, अंडर processing है और यहाँ पर under processing ही दिखा रहा है अभी भी, जबकि इनका intimation भी आ गया है, and इनका refund भी आ गया है, और कमाल की बात ये है कि अगर हम यहाँ पर download करेंगे receipt जैसे हम यहाँ पर receipt down करते हैं, अब download करने के बाद अगर view करेंगे तो view करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम return फाइल करने के बाद अगर return को e-verify नहीं करते हैं तो return कुछ ऐसा दिखता है जबकि यहाँ पर यह return e-verify भी किया जा चुका है and secondly इसका refund भी आ गया है फिर भी अभी भी यह जो acknowledgement है यह ऐसा दिख रहा है तो जैसा कि आप screen पर देख सकते हैं income tax की portal पर अभी कभी भरोसा नहीं कर सकते हाला कि मैंने दूसरा case यह है कि मैंने PDS का return जो है वो file किया था OTP के थुरू कल file किया था and जब मैं कल देख रहा था तो कोई भी status यहाँ पर नहीं दिख रहा था file भी नहीं दिख रहा था और वापस file करने जा रहा था तो file भी नहीं हो रहा था बड़ मैंने आज देखा तो file करके दिखा रहा था तो income tax के portal भी हम भरोसा नहीं कर सकते हैं यहाँ पर कुछ भी show करता है तो अभी आपको क्या error आ रहा है आप मुझे comment करके बता सकते हैं and सबसे बड़ी बात आप income tax के नए portal पर भरोसा नहीं कर सकते हैं इसमें कहीं भी कुछ भी show करता है I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी and आपको अगर यह error आता है तो मैं स्थिप इतना ही कहूँगा कि यह error basically सबको आ रहा होगा तो आप टेंशन लेंगी जरुवत नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए ऐसे ही income tax portals पर क्या-क्या errors आ रहे हैं क्या-क्या updates आ रहे हैं सब आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले Thank you for watching and all the best